मित्रों नमस्कार। EAT TO HEAL CHANNEL में मैं आपका स्वागत करती हूँ। अब इस समय मौसम बदल रहा है, सर्दी का मौसम आने वाला है। अक्सर लोगों को जल्दी जल्दी सर्दी जुकाम खांसी हो जाता है, तो हमें अपने उपचार के लिए या बचाव के लिए क्या करना चाहिए, आज इसके बारे में बात करेंगे। sardi khansi में अक्सर लोग पूछते हैं कि क्या खा सकते हैं, क्या नहीं खा सकते हैं। अक्सर जड़ी बूटी काढ़े पीने की भी बात होती है, जैसे कि आप हमारे स्क्रीन के ऊपर छोटी इलायची, बड़ी इलायची, जायफल, काली मिर्च, तेजपत्र और दालचीनी देख रहे हैं। अदरक, सोंठ और मिश्री के बारे में मैं वीडियो पहले आपको बना के दिखा चुकी हूँ। आज मैं काढ़ों की उपयोगिता भी बताऊँगी और जो हम प्रॉपर फूड रेगुलर लेते हैं, किस फूड को हम सर्दी जुकाम खांसी में प्रयोग कर सकते हैं और किस फूड को हमें अवॉइड करना चाहिए, इसके बारे में चर्चा होगी। तो आइए शुरू करते हैं। जब भी सर्दी जुकाम खांसी इत्यादि होती है तो फिर हमें क्या खाना है, क्या नहीं खाना है, ये आज विषय है और मैं अपने खुद के एक्सपीरियंस से ये बात आपके साथ शेयर करूँगी। अगर आपको इसमें कोई डाउट हो, शक हो, तो ये आप डॉक्टर से या अपने डाइटिशियन से भी कंसर्न कर सकते हैं। देखिए, पहला प्रश्न हमसे पूछा गया है कि क्या दूध ले सकते हैं? हाँ, दूध आप ले सकते हैं। आप गर्म दूध लीजिए, इसमें आप शक्कर जो रेगुलर इस्तेमाल करते हैं, नॉर्मल शक्कर, उसे ना यूज़ करें। इसमें आप खड़ी शक्कर, जिसे हम रॉक शुगर या मिश्री कहते हैं, आप उसे डालें। इसके अलावा दूसरा प्रश्न है, क्या दही खा सकते हैं? दही आप ना खाएँ तो आपके लिए बेहतर होगा, परंतु जो लोग रेगुलर दही खाते हैं, जिनको दही की आदत पड़ चुकी है, वो दोपहर के समय में एकदम ताज़ी दही जो बिल्कुल खट्टी ना हो, उसे थोड़ी मात्रा में प्रयोग कर सकते हैं। वैसे अगर आप दही ना ही खाएँ तो आपके लिए अच्छा होगा। आप गर्म सूप पिएँ, अदरक का प्रयोग ज़्यादा करें, मसाले जो कि मैं आपको अपनी स्क्रीन पे दिखा रही हूँ, इनका प्रयोग करें। तेजपत्र और ये जो काली मिर्च है और इसके अतिरिक्त जो जायफल आप देख रहे हैं, इन सबों का जब हम काढ़ा बना के पीते हैं तो हमें बहुत फ़ायदा करता है। ये औषधीय काढ़ा नहीं है, परंतु हमें एनर्जी बूस्ट करता है और सर्दी की टेंडेंसी से हमको बचाता है। अगर हम लौंग, इलायची, काली मिर्च को कूट करके काढ़ा बनाते हैं और उसे नॉर्मल करके यानी हल्का सा गुनगुना रहने पे शिप करके पीते हैं तो ये हमें फ़ायदा करता है।
तेजपत्र भी सर्दी जुकाम में हमें बहुत फ़ायदा करता है। अगर इन मसालों को जिन्हें मैं दिखा रही हूँ, अगर आप भोजन में भी रेगुलर अच्छी मात्रा में शामिल कर लें, तब भी सर्दी जुकाम की टेंडेंसी से आपको छुटकारा मिलेगा। इसके अतिरिक्त अगर आपको घी खाने का मन है तो आप घी सर्दी जुकाम खांसी में अवॉइड करें, परंतु लोग पूछते हैं क्या थोड़ा भी घी नहीं खा सकते? हाँ, खा सकते हैं। आप रोटी के ऊपर घी बिल्कुल ना लगाएं, पराठे पे मक्खन ना डालें और आप चाहें तो खिचड़ी में घी डाल करके थोड़ा सा खा सकते हैं। खिचड़ी वैसे भी फ़ायदा करती है और थोड़ा सा घी उसमें आप डाल सकते हैं। अगर हम फलों की बात करें तो फिर फलों में हम एप्पल खा सकते हैं, बनाना कम मात्रा में खाएं, ना खाएं तो ज़्यादा अच्छा है, या छोटा बनाना खाएं या आधा बनाना खाएं। विटामिन सी वाले फ्रूट हम खा सकते हैं, लौकी की सब्जी खा सकते हैं, पर लौकी का जूस हम नहीं पी सकते। फल हमको पाँच बजे से पहले यानी फाइव पी एम से पहले ही खा लेना चाहिए तो ये अच्छा रहेगा। और फ्रिज में रखी हुई ठंडी खट्टी और कोई भी जूसेस जो कि हमने बाज़ार से ला कर के रखे हैं या खुद के निकाले हुए, आप फ्रिज का कोई सामान नहीं खा सकते हैं। अगर आपको जूस भी पीना है तो तुरंत ताज़ा निकालिए और तुरंत ही पी लीजिए। उन फलों का जूस पिएं जो कि उस समय आपको खाने के लिए प्रयोग करने के लिए कहे गए हैं। हर फल का आप जूस भी नहीं पी सकते। Refined sugar, chocolate, jam, ketchup, spicy और ऑयली फूड अवॉइड ही करें। आप ये फूड स्पाइसी हो, चाहे यानी घर का बना हो चाहे बाहर का हो, इस तरह का रिच और स्पाइसी फूड ना खाएं। जो मसाले मैं आपको स्क्रीन पे दिखा रही हूँ, ये मसाले डाल करके आप अपना खाना बना करके खा सकते हैं। ये मसाले आपको नुकसान बिल्कुल नहीं पहुँचाएंगे। आप इनका काढ़ा भी पिएं और अपनी सब्जी दाल में भी इनका तड़का लगा सकते हैं। जिस समय आपको थ्रोट इन्फेक्शन हो, उस समय जब भी बाज़ार से आप सब्जी लाएं, फल लाएं, इनको प्रॉपर पहले वॉश करें, गुनगुने पानी से भी साफ़ करें, उसके बाद ही प्रयोग करें, क्योंकि गला पहले से ही मुश्किल में है और अगर आप उन्हें प्रॉपर क्लीन नहीं करेंगे तो इन्फेक्शन बढ़ने का चांस रहता है। फ्रूट वेजिटेबल प्रयोग तो करें, पर उनको साफ़ करके, धो करके, क्लीन करके और थोड़ा सा वेट करके ही उनको खाएं। कभी भी किसी भी वेजिटेबल और फ्रूट को ला करके पानी में भिगोए बिना, साफ़ किए बिना ना प्रयोग करें, क्योंकि आजकल मेडिकेटेड फ्रूट और वेजिटेबल्स मिलते हैं जिनकी अगर प्रॉपर क्लीनिंग ना करें तो लाभ के नुकसान स्थान पर हमें नुकसान होने की संभावना ज़्यादा रहती है। तो हमें इस हाइजीन का भी ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। इसके अतिरिक्त दही, छाछ, लस्सी, मौसमी, संतरा, अंगूर, खट्टे फल ये हम ज़्यादा ना प्रयोग करें क्योंकि sardi khansi में ये हमें और ज़्यादा एलर्जी पैदा कर सकते हैं। फ्रिज में रखी हुई कोई वस्तु ना खाएँ, जैसे कि मैंने पहले भी कहा, आपको इस तरह की कोई वस्तु नहीं तैयार खानी है जो फ्रेश तुरंत तैयार ना की गई हो। डेलिकेट गले के समय आप कुछ भी ऐसा खाएँगे तो आपकी खांसी, थ्रोट इन्फेक्शन बढ़ सकता है। अब प्रश्न उठता है कि फिर इतनी चीज़ें मना हो गई तो हम खाएँ क्या? आप बहुत कुछ खा सकते हैं, खाने के लिए आपको बहुत कुछ है। देखिए, अगर आप ताज़ा खाना खाते हैं और फ्रेश फूड खाते हैं, फ्रेश फूड के जूसेस लेते हैं तो आपका इम्यून सिस्टम बढ़ता है और आप जल्दी ठीक होते हैं। अगर आपने डाइट के ऊपर नियंत्रण कर लिया तो सर्दी जुकाम जल्दी से जल्दी ठीक होता है और फिर दोबारा होता भी नहीं है। आप हेल्दी फूड खाएं, लाइट फूड खाएं, ग्रीन वेजिटेबल खाएं जो कम ऑयल में पकाई गई हैं। आप ठंडी चीज़ें, ice cream, cold cold drink और जैसे कि जैम, जेली, जूसेस और जंक फूड इत्यादि का प्रयोग कम से कम उस पीरियड में तो बिल्कुल ना करें जिस समय आपको सर्दी जुकाम हो रहा है या सीजन चल रहा है या घर में इन्फेक्शन मौजूद है। अगर आप इन बातों का ध्यान रखेंगे तो ये सर्दी का मौसम आ रहा है, अभी तो हम आपसे एक दिसंबर नवंबर में बात कर रहे हैं, चार महीने की सर्दी होती है। अगर हमने इन बातों का ध्यान रखा तो हम जल्दी जल्दी बीमार नहीं पड़ेंगे और ठीक भी हो जाएंगे। आइए इन जड़ी बूटियों को पास से देख लें और समझ लें कि ये हमारे लिए कितने काम की हैं। ये मैं आपको सामने दिखा रही हूँ, ये काली मिर्च है, ये हमारे गले के लिए बहुत अच्छा काम करती है। ये बड़ी इलायची है, इसका भी अगर हम काढ़ा बनाने में प्रयोग करते हैं तो इसकी खुशबू बहुत अच्छी होती है। ये आपको मेंटली बहुत आनंद भी देती है। अगर आप इसको मुंह में भी दबाते हैं तो देखिए, छोटी इलायची तो सब खाते हैं, बड़ी इलायची को अगर आप मुंह में दबाइए तो जिसका जूस आपको और अधिक प्लेजर देता है। ये भी गले के लिए बहुत अच्छा काम करती है। कई बार तो यहाँ तक कहा गया कि छोटी इलायची से बड़ी इलायची ज़्यादा बेनिफिटेबल है और सर्दी खांसी में ये काम करती है। लौंग जिसके बारे में तो लगभग हम सभी जानते हैं और अगर लौंग भी हम कुचल के अपने काढ़े में डालते हैं तो ये हमारा गला ठीक करती है। दालचीनी का प्रयोग तो लगभग अब हम सब लोग जान ही चुके हैं। अगर हम इसका काढ़ा बना करके सुबह खाली पेट पीते हैं तो हमारे तो बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं और सर्दी जुकाम खांसी में भी ये बहुत लाभकारी है। दूध में भी दालचीनी का पाउडर डाल के आप पी सकते हैं। तेज़पत्र हमारे गले के लिए बहुत ही अच्छा है। इसको अगर हम काढ़ा बना करके प्रयोग करेंगे तो ये भी हमारे गले के लिए बहुत अच्छा है। इस तरह से ये जो जायफल है, इसकी भी टेंडेंसी गर्म होती है। अगर जायफल को भी अगर आप घिस के दूध में या पानी में प्रयोग करते हैं तो भी आपका सर्दी जुकाम जल्दी कंट्रोल होता है। परंतु जायफल के बारे में याद रखें, इसका अधिक प्रयोग नहीं कर सकते, इसको दो चार बार ही घिसना चाहिए सिलबट्टे के ऊपर या अपने पत्थर के ऊपर। बस उसके बाद जो उसके अंदर घिसने के बाद थोड़ा सा तत्व आ जाता है, इतना ही काफ़ी है और गर्म दूध में डाल के आप पी सकते हैं। छोटी इलायची तो आपको पता ही है, मुंह का स्वाद भी अच्छा करती है, पाचन के लिए अच्छी है और हम काढ़े में भी इसको पी सकते हैं। इसके अतिरिक्त सोंठ, अदरक और मिश्री, जिनके बारे में मैं पहले वीडियो बना चुकी हूँ, उनको भी अपने काढ़े में अगर आप कड़ुआ सादा नहीं पी सकते तो थोड़ा शामिल कर सकते हैं। और मिश्री ही इस्तेमाल करें, खड़ी शक्कर जिसे कहते हैं। इसके अतिरिक्त जो डेली रूटीन में हम नॉर्मल शुगर इस्तेमाल करते हैं, कभी भी सर्दी जुकाम खांसी और बुखार के समय वो शक्कर इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। अगर इन मसालों के साथ जो मैंने अभी आपको दिखाए आप प्रयोग करते हैं और अपनी डाइट कंट्रोल करते हैं तो आपका सर्दी जुकाम जल्दी ठीक होगा और दोबारा जल्दी नहीं होगा। आपका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होगा। ये हमारे मसाले भी हैं और हमारी औषधि भी हैं। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे किसी विशेष जानकारी के साथ। तब तक के लिए प्रणाम।